हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में 1 फरवरी 2023 को कंडक्ट करवाए गए ctet paper 1 में पूछे गए Hindi language फर्स्ट के क्वेश्चंस ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए गए हैं। सर्वप्रथम गद्यांश है और इस गद्यांश को पढ़ लेते हैं हम। बात 20वीं सदी की शुरुआत की है। दक्षिण भारत के एक विद्यालय में गणित की कक्षा चल रही थी। अध्यापक विद्यार्थियों को भाग देने की विधि समझा रहे थे। अध्यापक ने बताया, अगर चार आमों को चार बालकों में बांटा जाए तो प्रत्येक को एक आम मिलेगा। इसी तरह से अगर दस आमों को दस व्यक्तियों में विभाजित किया जाए तो प्रत्येक को एक आम मिलेगा। आगे वह बोले, अगर किसी संख्या का उसी संख्या से भाग किया जाए तो भागफल हमेशा एक ही होता है। कक्षा के एक मेधावी छात्र को इस सूत्र की गलती समझ में आ गई। उसने पूछा, महोदय, अगर शून्य आमों को शून्य व्यक्तियों में बांटा जाए तो क्या प्रत्येक को एक आम मिलेगा? इस असाधारण प्रश्न को सुनते ही अध्यापक कुछ विचलित हुए। वे डांट कर बोले, शून्य का कोई मान नहीं होता। पर विद्यार्थी ने आत्मविश्वास के साथ कहा, महोदय, शून्य का मान होता है। अगर दो के दाईं ओर हम एक शून्य रख दें तो बीस हो जाता है। इसी में एक और शून्य बढ़ा दें तो दो सौ हो जाता है। यह विद्यार्थी आधुनिक युग में भारत का सर्वश्रेष्ठ गणितज्ञ कहलाया। क्या आप बता सकते हैं कि इस गद्यांश में किसकी बात हो रही है? क्वेश्चन, अध्यापक विद्यार्थियों को कौन सी प्रक्रिया समझा रहे थे? अध्यापक विद्यार्थियों को भाग देने की विधि समझा रहे थे। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस गद्यांश में भारत के किस क्षेत्र के विद्यालय का प्रसंग है? दक्षिण भारत के विद्यालय का। नेक्स्ट क्वेश्चन, गद्यांश के आधार पर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। अगर दस आमों को दस व्यक्तियों में विभाजित किया जाए तो प्रत्येक को एक आम मिलेगा। First option. नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र का प्रश्न सुनकर अध्यापक की क्या प्रतिक्रिया थी? प्रश्न को सुनते ही अध्यापक कुछ विचलित से हुए। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, अध्यापक ने विद्यार्थी को क्या उत्तर दिया? अध्यापक डांट कर बोले, शून्य का कोई मान नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, छात्र को अध्यापक से प्रश्न पूछने की आवश्यकता हुई क्योंकि छात्र को इस सूत्र की गलती समझ में आ गई। फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भिन्न है? सर्वश्रेष्ठ, विद्यार्थी, मेधावी, असाधारण। विद्यार्थी शब्द भिन्न है क्योंकि ये संज्ञा शब्द है और बाकी ये तीनों विशेषण है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विद्यालय का संधि विच्छेद है विद्याधन आलय, दीर्घ स्वर संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन, आत्मविश्वास का समास विग्रह है आत्म पर विश्वास। और इस गद्यांश में बात हुई है भारत के महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन की।
नेक्स्ट, काव्यांश के आधार पर प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यथा समय मुकुलित हो, यथा समय पुष्पित हो, यथा समय फल दें, आम और जामुन, लीची और कटहल, तो फिर मैं ही बांझ रहूं, मैं ही न दे पाऊं परिणत प्रज्ञा का अपना फल। यह कैसे होगा, यह क्यों कर होगा? सलिल को सुधा बनाए तटबंध, धरा को मुदित करे नियंत्रित नदियां, तो फिर मैं ही रहूं निर्बंध, मैं ही रहूं अनियंत्रित। काव्यांश में किन फलों के पुष्पित होने की बात हुई है? आम, जामुन, लीची और कटहल। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवि द्वारा स्वयं किस फल को देने की बात की गई है? परिणत प्रज्ञा का अपना फल। प्रज्ञा का अर्थ होता है बुद्धि, बुद्धि और प्रतिभा का फल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किन पंक्तियों के माध्यम से कवि के आश्चर्य भाव का पता चलता है? एकलौता ऑप्शन जिसमें विस्मयादिबोधक चिन्ह आप देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी को आनंदित करने में किसका योगदान है? धरा को मुदित करे नियंत्रित नदियां। First option. नेक्स्ट क्वेश्चन, किन पंक्तियों में सृजन का भाव झलकता है? आम और जामुन, लीची और कटहल, तो फिर मैं ही बांझ रहूं, यथा समय पुष्पित हूं, यह कैसे होगा? थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, यथा समय से तात्पर्य है समय के अनुसार। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाषा के बारे में कौन सा कथन सही है? किसी बोली की कई भाषाएं हो सकती है? नहीं, एक भाषा की कई बोलियां हो सकती है। बोली और भाषा एक ही है? नहीं, भाषा की लिपि होती है जबकि बोली की अपनी कोई लिपि नहीं होती है। एक भाषा की कई बोलियां हो सकती हैं, बिल्कुल हो सकती हैं। बोली और भाषा पारस्परिक रूप से बोधगम्य है। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निपुण क्या है? निपुण क्या निपुण विद्यालय के बहुत छोटे बच्चों में साक्षरता, पठन और संख्या ज्ञान समुन्नत करने का कार्यक्रम है। सेकंड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे ग्राह्य कौशल कहेंगे? ग्राह्य कौशल जिनसे हम ग्रहण करते हैं, तो ग्रहण हम पठन और श्रवण द्वारा करते हैं, जबकि लेखन और वाचन कौशल उत्पादक कौशल या अभिव्यक्ति कौशल कहे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुभाषावाद क्या है? विद्यालय में बहुत सी भाषाओं का अध्यापन, कार्यालयी भाषा, सहकार्यालयी भाषा और अंग्रेजी का अध्यापन, विद्यालय में शिक्षार्थियों की भाषाओं का शिक्षण अधिगम, विद्यालय के रचनात्मक वर्षों में कम से कम तीन भाषाओं का शिक्षण। थर्ड ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा दो के एक अध्यापक ने अपने विद्यार्थियों से कहा कि वे शब्द संपदा सीखने के लिए अपने घर से पशु व वाहन वाले खिलौने लेकर आएं। भाषा शिक्षण शास्त्र की दृष्टि से ये खिलौने क्या है? शिक्षण सामग्री, वास्तविक सामग्री या रियालिया, वास्तविक वस्तुएं, प्रदत्त कार्य। सेकंड ऑप्शन रियालिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा तीन की एक बालिका शब्दों के प्रत्येक अक्षर की ध्वनि को समझ लेती है व पढ़ लेती है। वह क्या करने का प्रयास कर रही है? संकेत बनाना या एनकोडिंग, संकेत खोलना या डिकोडिंग, अर्थ निर्माण, अर्थ के लिए पठन। Second option decoding.
नेक्स्ट क्वेश्चन, पहली कक्षा की अध्यापिका ने कक्षा की दीवारों पर इस तरह से जगह छोड़ी हुई है कि बच्चे कीरम कांटे या स्क्रिबलिंग बना सकें, चित्रकारी कर सकें। बच्चों की इन गतिविधियों को क्या कहेंगे? आरंभिक साक्षरता, हाथ आंख समन्वय, लेखन विकास, चित्रकारी सीखना। फर्स्ट ऑप्शन आरंभिक साक्षरता। नेक्स्ट क्वेश्चन, अधिगम के शुरुआती वर्षों में कौन सा उद्देश्य तुकबंदियों और शिशु गीतों का नहीं है? भाषा विकास, मूल्य विकास, कल्पनाशीलता एवं अनुमान, व्याकरणिक क्षमता का विकास। Fourth option. Next question, dyslexia से क्या आशय है? डिसलेक्सिया बच्चों में पठन विकार को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अश्विनी कक्षा पांच में पढ़ता है। कक्षा तीन तक आते आते उसमें अपनी मातृभाषा में पठन कौशलों का विकास हो चुका था। अब वह अंग्रेजी भी अच्छी तरह से पढ़ने लगा है। अंग्रेजी पठन की उसकी योग्यता में क्या प्रतिबिंबित हो रहा है? पठन निपुणता का विकास, दक्षता संवर्धन, पठन का कौशल, कौशल अंतरण। फोर्थ ऑप्शन कौशल अंतरण। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक अध्यापक विद्यालय शिक्षा के बुनियादी वर्षों में बच्चों को भाषा की कक्षा में शब्द, शब्द समूहों, शिशु गीत, तुकबंदियों और छोटी छोटी कहानियों से परिचित करवाता है। वह भाषा अधिगम के किस उपागम का अनुसरण कर रहा है? समग्र भाषा उपागम, शब्द विधि, स्वनिम उपागम, समग्र वाक्य उपागम। फर्स्ट ऑप्शन समग्र भाषा उपागम। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा पांच के विद्यार्थियों को अपनी शाब्दिक परीक्षा में निम्नलिखित प्रश्न दिया गया। आप क्या पसंद करते हैं और क्या पसंद नहीं करते हैं, उससे निम्नलिखित वाक्यों की पूर्ति कीजिए। यह प्रश्न किस प्रारूप के अंतर्गत आएगा? बहुविकल्पीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, पाठ से बाहर के प्रश्न, खुले अंत वाले प्रश्न। चूंकि आप देख सकते हैं कि इसमें कोई फिक्स उत्तर नहीं है, सभी विद्यार्थी अपनी पसंद और नापसंद के अनुसार अलग अलग उत्तर देंगे, तो ये है खुले अंत वाले प्रश्न के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा चार की अध्यापिका अपने शिक्षार्थियों को एक पाठ्य सामग्री देती है और वह प्रकृति पर अपना ही एक अनुच्छेद लिखती है। यह पाठ्य सामग्री किसके अंतर्गत आएगी? प्रामाणिक सामग्री, प्राकृतिक सामग्री, सृजित की गई सामग्री, पर्यावरणीय सामग्री। थर्ड ऑप्शन सृजित की गई सामग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन, कक्षा पांच के विद्यार्थियों को पांच के समूह में बांटा गया और अपनी रुचि का विषय चुनने के लिए कहा गया। बच्चों ने समूह में थीम पर आंकड़ों का संग्रहण किया और रिपोर्ट लिखी। भाषा अधिगम की इस गतिविधि को क्या कहेंगे? प्रदत्त कार्य, समूह कार्य, परियोजना कार्य, सहपाठी कार्य। थर्ड ऑप्शन परियोजना कार्य। लास्ट क्वेश्चन, विद्यालय बच्चों में भारतीय भाषाओं को समुन्नत करने वाले भारत सरकार के कार्यक्रम का नाम बताइए। भाषा सम्मेलन, एक भारत श्रेष्ठ भारत, आजादी का अमृत महोत्सव या भाषा संगम। फोर्थ ऑप्शन भाषा संगम। सो फ्रेंड्स, ये थे Hindi language फर्स्ट के क्वेश्चंस जो कि हमने ऑफिशियल आंसर की के साथ सॉल्व किए और पेपर pdf डाउनलोड करने के लिए link description box and comment box में दिया गया है। वीडियो अगर पसंद आया हो और आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड इस चैनल को सब्सक्राइब करें और आपकी कोई भी राय हो तो प्लीज़ कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much and all the best.